श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
दोस्तों आप सभी का स्वागत है, नमस्कार है। मैं हूं आपका मित्र astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष और एडिशनल जानकारियां। तो दोस्तों आज आपके लिए मैं बहुत ही सुंदर एक पॉइंट लेकर के आया हूं और अक्सर लोगों के घर में इस तरह की प्रॉब्लम्स होती है। आज का जो टिप्स है और जानकारी है वो है वास्तु के ऊपर, घर का वास्तु। जी हां, जैसे कि आप जानते हैं कि एक एस्ट्रोलॉजर होने के साथ साथ मैं एक वास्तु एक्सपर्ट भी हूं, वास्तुशास्त्री भी हूं। तो इसीलिए मैं चाहता हूं कि आपको आज बताया जाए कि यदि घर में उत्तर दिशा की ओर यदि आपने शौचालय बनाया है या फिर उत्तर दिशा की ओर किसी के घर में भी यदि शौचालय है तो ये आपके लिए कैसा रहेगा, इस पर तमाम बातें मैं करने वाला हूं। और वास्तु के अकॉर्डिंग, वास्तु पुरुष आप जानते ही हैं, घर का वास्तु अच्छा होना ही चाहिए, क्योंकि घर का वास्तु यदि अच्छा नहीं होगा तो उसका नेगेटिव इफेक्ट आपके संपूर्ण जीवन पर, और आपके ही नहीं आपके पूरे परिवार कुल कुटुंब के ऊपर देखने को मिलेगा, जो जो भी उस घर से संबंधित रखते हैं या उस घर में रहते हैं। छोटी से छोटी चीज का जब आपको अच्छा प्रभाव मिल सकता है तो बुरी और नेगेटिव चीज का भी आपको नेगेटिव इफेक्ट अवश्य ही होगा। इसलिए जानते हैं घर के उत्तर दिशा की बातें। उत्तर दिशा में दोस्तों यदि टॉयलेट, स्नान घर यदि हो, वॉश बेसिन हो, तो वो क्या आपको प्रभाव देगा। चलिए इस पर बात करते हैं और सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। बिल्कुल स्किप हमारी वीडियो को मत कीजिएगा। इसके अलावा मैं आपको सॉल्यूशंस भी बताऊंगा यदि कोई प्रॉब्लम निकल करके आती है। लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को, astrologer Sunil Shastri, इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिए साथ के साथ, ताकि इस तरह की और भी vastu tips या Astrology के बारे में आपको बहुत सारी जो है बहुत ही सुंदर इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी हमारे इस चैनल पर, और तमाम तरह के वीडियो Astrology से रिलेटेड, वास्तु से रिलेटेड और भी जीवन में जिन चीजों का होना बहुत शुभ हो सकता है, ऐसे तमाम चीजों के बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी सबसे पहले। तो चलिए कर दीजिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब। आइए दोस्तों, आप जानते हैं कि वास्तु, वास्तु यानी कि भूमि, और भूमि, हर भूमि का कोई ना कोई देवता होता है। आप जानते होंगे, जैसे क्षेत्र बोलते हैं ना, क्षेत्रपाल, तो क्षेत्र का जो देवता हो, उस क्षेत्र का जो देवता है उस, उसको भी प्रधानता हमें देनी चाहिए, उसका भी सम्मान करना चाहिए। लेकिन हम यहां बात कर रहे हैं वास्तु की, और वास्तु में घर की उत्तर दिशा में जिनके घर में टॉयलेट बने हुए हैं, वो बिल्कुल भी उत्तर दिशा में टॉयलेट होना अच्छा नहीं माना गया। वास्तु दोष ऐसे व्यक्तियों को लगता है जिनके उत्तर दिशा में, घर की उत्तर दिशा में टॉयलेट, बाथरूम, टॉयलेट सीट लगी हुई है, बाथरूम बना हुआ है। पूरे तरीके से बहुत बड़ा प्रभाव दोस्तों यहां पर देखने को मिलता है। यह बात भी मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बोल रहा हूं, शास्त्र के हिसाब से बोल रहा हूं, और जो लोग परेशान होते हैं उन्हें देख करके बता रहा हूं। दोस्तों, घर की उत्तर दिशा, जैसे आपको पता है कि उत्तरे वसतो देवा ब्रह्मा किमपि दक्षिणा, कभी आपने सुना होगा, उत्तर में सारे देवता निवास करते हैं। इस पृथ्वी का उत्तर जो है वहां पर 33 कोटि देवी देवता, 33 प्रकार के समस्त देवी देवता निवास करते हैं, भोलेनाथ निवास करते हैं। उत्तर दिशा बड़ी शुभ मानी जाती है, समृद्ध मानी जाती है, और इसी के साथ साथ में जो है दैवीय गुण, यानी कि उत्तर दिशा से बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी प्रभावित होती है, फ्लो करती है। लेकिन जब हम पॉजिटिव एनर्जी जहां से आती है उसे ब्लॉक कर देते हैं और पॉजिटिव जगह नेगेटिव पॉइंट सेट कर देते हैं, तो होगा क्या? आग की जगह जब आग में यदि हम पानी डालेंगे तो क्या होगा? विस्फोट होगा। उबलते तेल में यदि पानी डालेंगे तो क्या होगा? जलने का खतरा होगा।
इसीलिए पानी पानी की जगह होना चाहिए, आग आग की जगह होनी चाहिए, बिजली बिजली की जगह होनी चाहिए। इसी प्रकार से हर एक वस्तु का इसका एक सुनिश्चित स्थान है। तो जब तक जो चीज अपनी जगह नहीं होगी, सेट नहीं होगी, तो वो दिक्कत तो पैदा करेगी ही। इसलिए मैं ये सब बता रहा हूं कि उत्तर दिशा पॉजिटिव एनर्जी फ्लो करती है उत्तर दिशा से हमारे घर में, हमारे जीवन में, और उस पॉजिटिव एनर्जी से सब पॉजिटिव ही पॉजिटिव हमारी लाइफ में होता है। सेहत, जब पॉजिटिव एनर्जी आती है तो हमारी सेहत पर सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है। हमारा शरीर स्वस्थ होता है, दिमाग स्वस्थ होता है, और जब दिमाग, शरीर, हम फिजिकली जब फिट होते हैं तो फिर अपने काम काज में, बिजनेस में, नौकरी में और अच्छी ग्रोथ पैदा करते हैं। लेकिन यहां पर बिल्कुल उल्टा हो जाता है। अब आप देख लीजिए किसी के भी घर में जिनकी, जिनके घर के उत्तर दिशा में यदि टॉयलेट बने हो, एक बना हो तो उस प्रकार से प्रभाव होता है, एक से अधिक बने हो तो और ज्यादा प्रभाव होता है। और आप देखेंगे जिनके भी घर में टॉयलेट उत्तर दिशा में बना हो, खासकर टॉयलेट सीट अगर उत्तर दिशा में लगी हुई है घर के, तो आप देखेंगे उस घर में कभी ना कभी नहीं, मैं नहीं कहूंगा, बल्कि ये कहूंगा कि हर हमेशा ही कोई ना कोई एक व्यक्ति या एक से अधिक भी व्यक्ति हमेशा बीमार रहेंगे। और बीमारी कोई भी हो सकती है, शरीर में किसी तरह की बीमारी हो सकती है, चाहे वो टेम्परेचर हो, चाहे वो कोई ब्रेक हो गया हो, किस तरह की कोई एसिडिटी की प्रॉब्लम हो गई हो, या फिर और ज्यादा डीपली डिटेल्स में बीमार हो सकता है व्यक्ति, बहुत ज्यादा बीमार हो सकता है, कोई एक्सीडेंटल केसेस हो सकते हैं, कोई भयानक बीमारी का कारण बन सकता है। ऐसा कोई व्यक्ति जो ठीक ही ना हो रहा हो, मेडिसिन्स बहुत ज्यादा घर आती है, हॉस्पिटलों के चक्कर लगने लगते हैं, और बीमार उस घर में रहते व्यक्ति हो, होगा, यानी कि जो जो भी उस घर में रह रहे हैं उन सभी पर उसका इफेक्ट पड़ेगा। ऐसा नहीं कि जिसके नाम पर वो घर है।
जितने भी हैं और किसी पर भी कोई भी आफत कभी भी टूट सकती है, किसी भी तरीके की। ऐसे घर में लाया गया पैसा, ऐसे व्यक्ति, इस घर के व्यक्ति चाहे कितना भी मेहनत करें, उनका पैसा जो है वो ऐसे खर्च होगा जिसका जहां खर्च नहीं होना चाहिए। जैसे हॉस्पिटल में जा रहा है तो नहीं चाहता ना कोई, लेकिन जा रहा है। या पैसा ऐसे खर्च हो जाता है जिसका कोई मतलब ही नहीं है। कुछ पैसा तो ऐसा होता है जो इन्वेस्टमेंट होता है, आज आपने सौ लगाया, कल आपको हजार लग, बन के मिलेगा, लेकिन ये हजार का हजार ही खत्म हो गया, जो कुछ नहीं मिलना आपको। यानी कि पैसा पूरी तरीके से बर्बाद होता चला जाता है। साथ ही में ऐसे घर में देवता नहीं बसते जिनकी उत्तर दिशा में Uttar Disha Me Toilet होगा, ऐसे व्यक्तियों के घर में देवी देवता का निवास भी नहीं होता, निवास नहीं करते। वहां की गई पूजा निरर्थक है, उस पूजा का कोई फल नहीं है। और धीरे धीरे देखना आर्थिक स्थिति, फाइनेंशियल कंडीशन भी धीरे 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 स्लो होती चली जाएगी। और यदि उत्तर दिशा में बने हुए टॉयलेट वाले जो घर हैं उनमें अगर जल्दी से दिशा की शुद्धि नहीं की गई, किसी भी वास्तु के अनुरूप जो है वहां कुछ परिवर्तन नहीं लाए गए, कोई उपाय नहीं किए गए, तो और भी ज्यादा नुकसान होने के चांसेस शत प्रतिशत बनते हैं। क्योंकि उत्तर दिशा को आपने ब्लॉक कर दिया, उत्तर दिशा में आपको नेगेटिव एनर्जी, उल्टा नेगेटिव एनर्जी बनना चालू हो गई। तो अब धीरे धीरे जितना भी आप समय बीतता जाएगा उतना उतना कलेश पैदा होता जाएगा, कलह पैदा होता जाएगा। आप देखना कि अगर भाई भाई भी हों, माता पिता हों, तो ऐसे घर में रहने से उनके घर में कलेश किसी न किसी प्रकार से उत्पन्न होगा। बच्चे बहुत ज्यादा बिगड़ेंगे, कोई ना कोई किसी न किसी के साथ एक्सीडेंटल केसेस या बीमारी कंटिन्यू रह सकती है जब तक, और उससे बड़ा हादसा भी कोई भगवान न करे इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो, लेकिन हो सकता है। तो इसीलिए जल्दी से जल्दी होना चाहिए कि आप उस घर को, उस घर में बन रही इस नेगेटिव एनर्जी को दूर करें, शांत करें अपने लिए, क्योंकि जीवन तो सब कुछ है, जीवन से मूल्यवान तो कुछ नहीं है। तो इसीलिए किसी भी तरीके से उस वास्तु शांति को शांत करना चाहिए, इसी में फायदा है। दोस्तों, मैं चाहूं तो आपको यहां पर छोटे-छोटे टिप्स आपको बता सकता हूं जिससे कि आप अपने उस उत्तर दिशा में बने हुए टॉयलेट का सॉल्यूशन कर सकते हैं, उपाय से कुछ हद तक इफेक्ट कम कर सकते हैं।
लेकिन इन उपाय से जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, छोटे-छोटे टिप्स, इन टिप्स से आप जो है कुछ समय के लिए, कुछ समय के लिए प्रभावित नहीं होंगे। लेकिन प्रॉपरली यदि आपको चाहिए प्रॉपर सही हो जाए तो उसके लिए आपको वेद शास्त्र के अकॉर्डिंग वैदिक रीति से आपको जो है कुछ चेंजेस, कुछ सॉल्यूशंस, उपाय, औषधि, ये सब आपको करवानी ही पड़ेगी। और इसके लिए आप किसी भी एक्स, वास्तु एक्सपर्ट का कंसल्टेंसी ले सकते हैं। किसी भी वास्तु जिस पर भी आपका भरोसा हो, जिस पर भी आपका विश्वास हो, ऐसे वास्तु एक्सपर्ट से अपना ये सब कार्य, सॉल्यूशन वगैरह करा सकते हैं। और आप चाहें तो आप हमसे भी बात कर सकते हैं हमारे इन नंबर्स पर अपॉइंटमेंट लेकर के। दोस्तों आइए टिप्स जानते हैं। जिन, जिनके उत्तर दिशा में टॉयलेट बने हुए हैं उसका प्रभाव मैंने आपको बता दिया। कंटिन्यू घर में जो जो सारी चीजें प्रॉब्लम्स मैंने आपको समझा दी हैं। अब इसके लिए छोटे-छोटे उपाय हैं, vastu tips हैं, यदि आप करेंगे तो कुछ समय के लिए आपको ये कुछ प्रभावित प्रभाव कम कर देंगे। वो ये है कि एक तो आपको जो उत्तर दिशा की जो दीवार है, जितनी दीवार टॉयलेट की है, एक चीज नोट करिए कि अगर उत्तर दिशा में अगर बाथरूम है तो काफी हद तक चल सकता है सिर्फ नहाने के लिए, काफी हद तक। मैं ये भी नहीं कहूँगा, यानी कि हंड्रेड परसेंट में से आ, सिर्फ अगर बाथरूम उत्तर में है, टॉयलेट नहीं है, टॉयलेट सीट नहीं है, तो इसके सिर्फ बाथरूम होने से आपको उसमें से पचास प्रतिशत जो है फल दोष नहीं लगता। लेकिन टॉयलेट भी साथ में है या फिर ओनली टॉयलेट है तो उसका आपको पूरा का पूरा दुष्प्रभाव मिलेगा। तो मेरे कहने का मतलब अगर केवल बाथरूम ही है तो आपको छोटे-मोटे उपाय करके ठीक हो सकता है, लेकिन टॉयलेट भी है या फिर टॉयलेट ही है तो फिर आपको यहां पर पक्का सॉल्यूशन करना चाहिए। तो दोस्तों सॉल्यूशन के रूप में जो टिप्स है वो ये है कि जितनी बाथरूम की दीवार है टॉयलेट की बाहर से जो दिख रही है, उसे आप सबसे पहले तो ब्लैक पेंट कर दें, उतनी उतनी दीवार पर ब्लैक पेंट कर दें, ये एक सॉल्यूशन है। दूसरी बात, यदि आप चाहें कि इसका प्रभाव कुछ समय तक हद तक आपको प्रभावित ना करे तो उस दीवार पर आपको व्हाइट फूल, सफेद फूल ओरिजिनल हो चाहे डुप्लीकेट हो, एक सफेद ही धातु या गमला सफेद टाइप में कोई हो तो उसी में जो है वहां पर वो पेड़ लगाकर सफेद फूल उस दीवार पर लगाएं, उस दीवार के पास में गमले लगाएं, एक दो चार की संख्या में।
ध्यान रखें कि रात को 11 बजे से लेकर के और 1 बजे के बीच में हो सके तो इस समय जो है टॉयलेट का यूज ना करें, बेहतर रहेगा। उत्तर दिशा दीवार पर जो आपने ब्लैक पेंट किया है उस ब्लैक पेंट को समय-समय पर करवाते रहें। इसके साथ में दोस्तों जो टॉयलेट सीट है जो बना हुआ है उत्तर दिशा में बाथरूम, हो सके तो उस टॉयलेट सीट को उत्तर पश्चिम, अ, उत्तर पश्चिम कॉर्नर पर अगर सेट कर दें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, यदि टॉयलेट वहीं रखना है तो। ध्यान रखें कि ये सारी चीजें जब आप करेंगे तो आपको जरूर कुछ ना कुछ इफेक्ट जो है, इसका प्रभाव जो है, इफेक्ट है, वो थोड़ा कम देखने को मिलेगा। ये आपको करना है। और यदि आपको जो है प्रॉपरली आप चाहते हैं कि प्रॉपर तरीके से ये थोड़ा अच्छा हो जाए तो इसके लिए फिर आपको अपॉइंटमेंट लेकर के बात ही करनी पड़ेगी। आपकी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग हम आपको उसके लिए उपाय बताएंगे। तो दोस्तों ये था हमारे vastu tips जो मैंने आपको बताई, और इसके अनुसार जो है आप कुछ कम कर सकते हैं अपने प्रभाव को, लेकिन प्रभाव जड़ से समाप्त करना है तो उसके लिए आपको मैंने बता दिया है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय Shri Krishna। Thanks for watching this video.